Hello guys, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। गाइस, आज मैं आपके साथ बिल्कुल ठेले वाली खिली खिली बहुत ही टेस्टी, बहुत ही आसान कुछ टिप्स एंड ट्रिक के साथ आपके साथ चाउमीन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो गाइस चलिए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको ना एकदम गरम गरम बॉयल पानी ले लेना है और उसमें ऐड करना है हाफ टी स्पून नमक और ऑयल। और ऑयल नमक इसलिए हम डाल रहे हैं ताकि हमारी जो हम इसमें नूडल्स ऐड करें ना वो एकदम खिला खिला रहे। तो अब मैंने यहाँ पे ले लिया है नूडल्स। और गाइस पानी बहुत ही ज़्यादा गर्म होना चाहिए, तभी आप इसमें नूडल्स को ऐड करना। अब आपको जितना नूडल्स बनाना हो आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे तीन पीस यहाँ पे नूडल्स ले लिया है। अब ज़्यादा नहीं, इसको बस पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर बस पका लेना है। और इस नूडल्स को ना ज़्यादा नहीं पकाना है, इसे हल्का ही पकाना है। तो ये देखिए धीरे धीरे नूडल्स पकना शुरू हो गया है और ये देखिए नूडल्स हमारा रेडी हो चुका है। अब इसको थोड़ा सा आप हाथों में इस तरीके से तोड़कर देख लीजिए और बहुत ही आसानी से टूट जा रहा है। बस अब आपको क्या करना है, इसको ठंडे पानी से धो लेना है। ठंडे पानी से आपको इसलिए धुलना है ताकि नूडल्स एक्स्ट्रा ना पके और एकदम खिला खिला रहे। तो बस ये देखिए मैंने अच्छे से यहाँ पे नूडल्स को ठंडे पानी से धो लिया है। अब इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सोया सॉस। तो मैंने दो बड़ी चम्मच सोया सॉस ले लिया है और मैंने यहाँ पे ग्रीन चिली सॉस लिया है। अब दोनों चीज़ों को हमें नूडल्स में अच्छे से मिक्स कर लेना है। और गाइस इससे क्या होगा ना, चाउमीन का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा, इसलिए आप ये ट्रिक ज़रूर फॉलो करना। पहले आप इसमें ना थोड़ा सा ग्रीन चिली और सोया सॉस अच्छे से मिक्स कर लेना। तो बस गाइस नूडल्स हमारा अब रेडी हो चुका है। अब चलिए चाउमीन बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है वेजिटेबल। तो मैंने लिया थोड़ी सी पत्ता गोभी, गाजर, शिमला मिर्च, ग्रीन ऑनियन। और गाइस मैंने यहाँ पे ग्रीन ऑनियन लिया है और थोड़ा सा यहाँ पे मैंने लिया है लहसुन बारीक कटे हुए और हरी मिर्च लिया है। इसके बाद लेना है एक कढ़ाई, उसमें डालना है ऑयल और इसको अच्छे से गर्म करना है। इसके बाद सबसे पहले हमें डालना है कुटी हुई लहसुन और इसे थोड़ा सा भून लेना है। जब ये थोड़ा थोड़ा सा गोल्डन हो जाए तो इसमें ऐड कर देना है हरी मिर्च। और गैस तीखा कम या ज़्यादा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और गैस लहसुन का टेस्ट चाउमीन में बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए आप अगर गार्लिक खाना आप नहीं पसंद करते तो आप गार्लिक स्किप भी कर सकते हो। बस ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा कुक हो चुका है। अब इसमें ऐड कर देना है ग्रीन ऑनियन, गाजर, शिमला मिर्च और तीनों चीज़ों को अच्छे से कुक कर लेना है। और गाइस अभी इसमें हम पत्ता गोभी नहीं ऐड करेंगे। जब ये थोड़ा सा कुक हो जाए, पाँच मिनट तक इसको कुक करना है, हमें सब्जियों को ज़्यादा नहीं पकाना है। इसके बाद इसमें हम पत्ता गोभी ऐड करेंगे। और गाइस सभी सब्जियों को एकदम बारीक पतला पतला लंबा लंबा कट कर लेना है। इससे चाउमीन में ये वेजिटेबल देखने में ना बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो बस गाइस ये देखिए पाँच मिनट बाद ये अच्छे से वेजिटेबल थोड़ा थोड़ा सा कुक हो चुकी है। अब इसमें हमें ऐड कर देना है पत्ता गोभी। और अगर आपके पास इन इनमें से कोई भी एक वेजिटेबल ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हो। तो बस इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। पत्ता गोभी को ज़्यादा नहीं, बस तीन मिनट तक हमें पकाना है। तो इसके बाद वेजिटेबल हमारी रेडी हो जाएगी।
और गाइस चाउमीन को बनाना ना बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी बन जाती है। अब मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सोया सॉस ऐड कर दिया है और थोड़ा सा ग्रीन चिली सॉस। मैंने पहले यहाँ पे नूडल्स में ऐड किया था ना, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा कम डालूँगी। इसके बाद ऐड कर देना है टमाटो सॉस। अगर आप टमाटो सॉस आपको चाउमीन में नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हो। तो बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद इसमें ऐड कर देना है थोड़ा सा नमक। और इस नूडल्स को बॉईल करते समय मैंने उसमें नमक ऐड किया था, इसलिए नमक मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऐड करूँगी। बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब वेजिटेबल हमारी रेडी हो चुकी है। अब हमें ऐड कर देना है नूडल्स। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी लाजवाब वेजिटेबल रेडी है। अब सभी नूडल्स को ऐड करेंगे, इसके बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस गाइस, अब मैं सबसे पहले ना यहाँ पे कलछी ले ली है, इससे मिक्स करूँगी। इसके बाद मैं आपको एक और तरीका बताऊँगी जिससे आप नूडल्स को आसानी से आप मिक्स कर सकते हैं। और गाइस, अगर आपको ये मेरी चाउमीन की रेसिपी पसंद आ रही हो तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये देखिए, कलछी से भी ना अगर आप मिक्स करते हो ना बहुत ही आसानी से मिक्स हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे मिक्स कर रही हूँ, जो कांटे वाला चम्मच होता है ना, जो सबके घर में होता है, मैंने वो ले लिया है। अब इस तरीके से आप दो चम्मच ले लीजिए और इस तरीके से आप मिक्स कर सकते हो। तो बस गाइस, ये देखिए चाउमीन हमारी रेडी हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी लग रही ना, बिल्कुल ठेले वाली गर्मा गर्म चाउमीन। तो गाइस, जब भी आपका चाउमीन खाने का मन करे, आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है ठेले वाली चाउमीन खाने की। आप घर पर भी ठेले जैसी चाउमीन बना सकते हो और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय कर सकते हो। अब इसके ऊपर थोड़ा सा मैं यहाँ पे ग्रीन ऑनियन स्प्रिंकल कर रही हूँ, जिससे कि देखने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगे। तो गाइस, जब भी आपका चाउमीन खाने का मन करे, आप इस रेसिपी से चाउमीन ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना कि आपको इसकी रेसिपी कैसी लगी। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ मेरी रेसिपी को शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.